इलेक्ट्रिक कार से लेकर रोकेट तक बनाने वाले बिजनिसमेन एलन मस्क भारत के लोगों के लिए बड़ी खुशकबरी लेकर आ रहे हैं सेटलाइट से सीधे आप तक इंटरनेट पहुँचाने के लिए भारत में उन्होंने एक कमपनी गठित कर ली है करोना काल और वर्क होम होम के दुरान दूर दराज शेतरों में लोगों को इंटरनेट की समस्य का काफी सामना करना पड़ा था ऐसे में उन शेतरों के लिए लोगों काफी सहुलित मिले की जहां पर ब्रोडबेंड के अक्टिविटी नहीं है या internet speed की गंबीर समस्या है एलन मस्क की टेसला कार कमपनी की एंटरे के बाद बहुत जल्द भारत में Starlink internet company भी दस्तक देने वाली है Starlink internet company High Speed Satellite Internet उपलब्द करवाती है भारत में इस सर्विस के उपलब्द होने के बाद उन दूर दुराज के इलागों में भी हाई स्पीट इंटरनेट का लाब उठाया जा सकेगा जहां इस समय ओप्टिकल फाइबर नेटवर्क उपलब्द नहीं है आईए स्पोर्ट में जानते हैं कि आगे सैटलाइट से सीधे आप तक इंटरनेट कैसे पहुँचेगा ये सैटलाइट से नहीं बलकि लेजर बीम का इस्तमाल कर स्पेस से डेटा टांस्वर करते हैं लेजर का अच्छा सिगनल हो तो इसके लिए एक सैटलाइट अपके पास चार और सैटलाइट से संपर्क साथता है फिर वो सैटलाइट चार दूसरे सैटलाइट से जुड़ते हैं इस तरह आस्मान में सैटलाइट का एक नेटवर्क त्यार हो जाता है जो जमीन पर हाई स्पीड इंटरनेट उपलब्द करवाता है भारत में कब उपलब्द होगा सैटलाइट से इंटरनेट उमीद की जा रही है कि अगले साल मार्च तक भारत में एलन मस्क की कमपनी स्टार लिंक का सैटलाइट इंटरनेट उपलब्ध हो जाएगा भारत में अभी रेगुलेटर से एप्रूवल की परकिरिया चल रही है वहीं सैटलाइट इंटरनेट की स्पीड की बात करें तो इस्टार लिंक्स से 50 Mbps से लेकर 1500 Mbps के बीच इंटरनेट स्पीड मिलती है ये लो लेटेंसी इंटरनेट सर्विस है जो सिर्फ 20-40 मिली सेकंड का समय लेती है ऐसे वीडियो के लिए वीडियो को लाइक शेयर चैनलों को स्प्रस्क्राइब ज़रूर करें धन्यावाद